भारत सरकार द्वारा जो बनाये गए नए कानून के तहत ड्राइवर्स के उपर जो ड्राइविंग जो नेगलेजेंस ड्राइविंग रश ड्राइविंग के उपर बनाये गया कानून था उसमें कठोर जरूर दंड था प्रावधान था पनिश्मेंट भी ज्यादा था फाइ हो कम से कम हो और ये दिखे कि कम हुआ है तो इसके लिए शायद ऐसा था पनिश्मेट लेकिन अब भारत सरकार ने उस पर पुनर्विचार करने के हिसाब से सोचा है कि नए कानून आएंगे नई बात आएगी तो उसमें देखा जाएगा लेकिन हां ड्राइवर के आर्थिक स्थिति है या जो प्रोफेशनल ड्राइवर हैं या जो ड्राइविंग करते हैं जो इस तरह के हैं तो उनके ऊपर कई केस की बात हो या भाग जाने बाली बात तो ठीक है देखिए रोड़ एक्सिरेंट में भागने का कोई मतलब नहीं होता है आप पे हुआ एक्सिडेंट आप उसका इलाज कराएं पहुंचाएं फास्ट डिलाएं जो भी है उसका पूरा तरह से बताएं तो यह आवश्चक हो जाता है और इसी आधार पर भरसरकार की संकल्पना यही थी कि देश यो हमारा रोड एक्सिडेंट की संख्या कम हो लोग सुरक्षित रहें जो आज ड्राइविंग कर रहा है कल यूसका कल वो भी तो रोड पर चल लाहा होगा वो भी तो जा रहा होगा इसीलिए कटोर कानून और दंडात्मक प्रक्रिया को कटोर किया गया था लेकिन दिरोध हुआ आंदोलन हुए प्रधर्शन हुए राजनी तो ही सब कुछ हुआ तो निश्चित तोर पर परिवर्तन संसार का नियम है और बदलाओ होगा और बदलाओ आएगा जब बदलाओ आएगा तो निश्चित और सुधार होगा भारत सरकार देश की जनता के लिए काम कर रही है सबका साथ सबका विकास सबका विश्व प्रविंग कोई है लग उसी समाज का हिसा भी समाज का अंग भी है और उसी समाज के दाइरे में रहते हैं और उसी आधार पर सब चलते हैं जिस आधार पर यह ऐसा कुछ हो रहा है और इसमें परिवर्तन आएगा तो और सुधार आएगा लोग अपने बातें दें सुझाओ दें क्या सुझाओ चाहते हैं लेकिन देखना ये भी है कि हमारा देश रोड एक्सिरेंट में जो बढ़ता चला जा रहा है आगे बढ़ता चला जा रहा है रेशियो कावट हो रोड एक्सिरेंट कम हो लोगों की जान माल का नुक्सान कम हो क्योंकि जब एक व्यक्ति की किसी की मौत होती है एक्सिरेंट होता है तो कई रिस्तों को प्रहावित करता है कई रिस्ते उससे प्रहावित होते हैं उन सब रिस्तों के चोटों पर मरहम लगे उन सब को राहते इसी लिए मोटर एक्सिडेंट क्लेम ट्रिबुनल की बात हो इंसुरेंस की बात हो रोड के कानून की बात हो अच्छी रोडें अच्छे यातायाद अच्छे सम्मिलें उनके लिए होना चाहिए